हम मनुष्य बिन्न बिन्न घरों में रहते हैं, मगर एक ऐसा घर भी है जिसे हम सभी मनुष्य एक साथ साजा करते हैं, यहां हम उर्थवी के बात कर रहे हैं, जो कि इस सुर्यमंडल में एकलोता और ब्रह्म्भंड में अब तक का ग्यात ऐसा एक ग्रह है, जिस पर जिवन हैं, आईए हमारे इस अग्वूत नीले और जिवन दाय ग्रह के बारे में कुछ अमेजिंग फैट जानते हैं, हेलो फ्रेंड्स, वीडियो अन तक जरूर देखेगा, धर्ती पे कुल पास्तो सक्रिय ज्वाला मुखी ऐसे हैं, जिनोंने धर्ती की सतह के निचले और उपरी भाग का 80% हिस्सा अपने ज्वालमों के राक से बनाया है, नमबर दो, दर्ती के सारे महादुविप पिछले 2.5 करोर साल से गती कर रहे हैं, यह गती टेक्टोनिक प्लेटों के निरंतर गती के कारण, हर महादुविप दूसरे महादुविप से 29 चाल से गती कर रहे हैं, ज दर्ती पर ताप का स्त्रोत केवल सुरिय नहीं है, बल्कि दर्ती की अन्दूनी भाग पिगले हुए पदार्तसे बना है, जो लगातर दर्ती की अन्दूनी ताप स्तीर रखता है, एक अनुमान के अनुसार इस अन्दूनी भाग का ताप मान 5000 से 7000 डिगरी सेलसियस हैं, ज विग्यनिकों का मानना ही कि धर्ती पर कोई उलका पिंड गिरने या फिर निरंतर ज्वाला मुख्यों और ताकतवर भुकम्पों के कारण धर्ती से डाइनोसोरों का अंतो हुआ पहले जब सभी महादुप जुड़े हुए थे तब ऐसे दिखाई देते थे और इसे विग्यन धर्ती के वायू मंडल के अंदर पोचने पर गर्शन होने के कारण जलने लगते हैं जिने हम तुटता टारा कहते हैं नमबर 6 आमतोर पर माना जाता है कि शुक्र सवर मंडल का सबसे चमकिला गरह है पर ऐसा नहीं है अगर खास दूरी से सवर मंडल को सबी गरहों को देखा जाए तो धर्ती सबसे ज़्यादा चमकिली नजर आएगी ऐसा इसलिए है क्योंकि धर्ती का पानी सुर्य प्रकाश क को परिवर्तित कर देता है जिससे एक वहद खास दूरी से सबसे चमकिला नजर आता है नमबर सेवन धर्ती की सतव का सिर्फ 11 परसेंट हिस्सा ही भोज़न उत्पादित करने के लिए उपयोग किया जाता है नमबर एट आज से 25 करूर साल बाद धर्ति अपने अक्षा पर 25 गंटों का होगा नमबर नाइन धर्ति अपने दूरे पर 1600 किलोमेटर प्रति गंटे की रफतार से घूम रही है जबकि सुरिय की ईदगीत यह 29 किलोमेटर प्रति सेकेंड के रफतार से चक्कर लगा रही है जो गैसा लगा कमेंट करके जरूर बते आएगा वीडियो को ला